और अगर सगन विशेश्टा विपक्ष मेरे वक्तव्य को सुनने का धैर्य रखे तो बहुत चारी चीजे उजागर हो सकती है सकती है। पहले आपकी पीच पर आपके आसन पर जिस प्रकार का आत्रमक बरताव आज देखा गया उसका मैं खंडन करती हूं पहली बार राश्रिके के हास में भारत माप की हत्या की बात की और कंग्रेस पाटी यहां पर तालिया बजाती रही जो भारत की हत्या की बात पर कंग्रेस पाटी ने ताली पिकी आज इस सदन में इस बात का संकेत पूरे देश को दिया कि मन में गद्दारी किसकी है मैं आज हिंदुस्तानी होने के नाते कहती हूँ मनिपूर खंडित नहीं है विभाजित नहीं है मेरे देश का अंग है मैं इनसे पूछती हूँ इनहीं की अलाइंस के एक सदस्य बैठे हैं जिन्होंने तमिल नाडु में कहा कि भारत का मतलब मात्र उत्तर भारत अगर हिम्मत होना हूँ गांधी में तो आकर भारत के उपर इस प्रकार का कटाश करने वाले इम्के के अपने साथी का खंडन करके बताएं कंग्रेस पाथी के एक नेता ने कश्मीर में रेफिरेंदम की बात की अगर हिम्मत है गांधी खांगान में तो इस सदन में और इस देश को बताए कि कश्मीर को देश से हटाने की साजिश में कांग्रेस के उस नेता का वक्त अव्यत क्यों है You are not India Because you define corruption in India You are not India Because you define incompetence You are not India It's that good The children Please बेटिए उनको अपनी बात के ने दीजीए अपनी बात के ए ये ये तरीक ठीक नहीं है No no गलत तरीका है आपका No गलत तरीका है आपका कहतीू हूं पुना कहती हूँ अध्यक्ष महदेर, शायद अपने ही कोला हल में सुन ना पाएं हूँ, मनिपुर हमारे देश का अभिन्न अंग है, खंडित न था, न है, न कभी होगा। इनके UPA के अलाइंस के एक नेता ने तमिलनाडु में एक वक्तव ये दिया है, पुना कहती हूँ, कि भारत का मतलब मात्र उत्तर भारत, मैं आज गांधी खांडान से कॉंग्रेस पार्टी से पूछना चाहती हूँ, क्या भारत केवल उत्तर भारत है, अगर दम है, तो अपन में पार्टनर को मुतोर जवाब दे, अगर हिंदुस्तान में आस्ता रखते हैं, कॉंग्रेस के एक नेता ने, अध्यक्ष महदे कोट में जाकर वक्तव्य दे दिया, कि कश्मीर में रिफरेंडम की तलाशना चाहिए, संभावना, मैं आज कॉंग्रेस पार्टी से पूछन चाहती हूँ, क्या उनके आदेश अनुसार ये वक्तव्य की कश्मीर का खंडन हो, भारत विभाजित हो, क्या ये कांग्रेस के नेत्रित्त के आदेश के अनुसार है, अध्यक्ष मौदे पुना कहती हूँ, पुना कहती हूँ, हमारे राष्ट के संसदिये इतिहास में, मा की हत्या की बात करने वाले कभी भी बैट कर मेज नहीं थपतपाते, कंग्रेसियों ने बैट कर मा की हत्या के लिए मेज थपतपाई है, ये बात करते हैं इंसाफ की, ये चहरा धूमिल है, ये चहरा धूमिल है, मैं बताओं किसका चहरा है, मैं बताओं किसका चहरा है ध्यक्ष महदेर ये चहरा है गिरिजा टिक्कू का सुन लीजिये पंडितों की दास्तान आप भी गिरिजा टिक्कू का ये चित्र है नभ्भे के दशक में एक महिला युनिवर्सिटी में अपना पेचेक लेने जाती है सारी बाते करो अपना पेचेक लेने जाती है बस से घर लोटने का प्रयास करती है उसको पाँच मर्द बस से खीच कर टैक्सी में ले जाते हैं बलातकार करते हैं और फिर आरी से उसका बदन काट देते हैं जब गिरिजा टिक्कू के जीवन पर एक फिल्म में एक प्रती आया मैं आज कहना चाहती हूं कि कॉंग्रेस के कुछ प्रवक्ताओं ने उसको प्रपगेंडा कहा सरला भट सरला भट आप नहीं चाहते कश्मीरी पंडितों की दास्तान कहीं सुनाई जाए आप नहीं चाहते वो अडेंटिपाई हो अज बिक्टेम्स सरला भट मेडिकल स्टाफ थी नब्दे के दशक में उसको उसके इंस्टिट्यूट से अगवा करके गैंग रेप किया गया और सड़क के किनारे रखा गया आज मैं पूछना चाहती है कि एक तरफ इनकी अलाइंस के लोग हिंदुस्तान को विभाजित करने की बात करते हैं ये आज अपने आपको इनसाफ के पुजारी बताते हैं लेकिन मुझे बताईए गिरजा टिक कू सरला बट को कब इनसाफ मिलेगा हर गली हर महले में एक स्लोगन बूँचता था पंडितों के बीच रलीव सलीव गलीव पुना कहती हूँ रलीव सलीव गलीव आप चिलाना बंद करें समझे पहले रलीव सलीव गलीव या तो अपना धर्म बद्रो या कश्मीर छोड़ो या यहीं मरो उनकी आवाज भारत की आवाज नहीं है उनकी आवाज को आपने कभी नहीं सुना मैं आज कहती हूँ इन्हों ने कहा अश्रू बहाए ब्रह्मन किया 84 के दौरान में मुझ जैसे कई लोग देश की राजधानी में थी और किसी का वक्त अव्या ना सुने अर्ध्यक्षिजी एक प्रत्रकार है प्रणे गुपता उन्होंने लिखा कि सिख बच्चों को कैस्ट्रेट करके उनके अंगों को उनकी मा के मुझ में थूसा गया आज बोलती हूँ त्रिलोग पुरी में तीस औरतों को एकठा करके चीला गाओं में ले जाकर उनका बलातकार किया सुल्तान पुरी में एक महिला ने अफिडेविट दी है मेरे हजबन को मार दिया बेटी को शादी से एक रात पहले उठा कर ले गए और उसका बलातकार किया एक 45 साल की माने कहा सिख दंगों के दौरान कि ना सिर्फ मेरे पती को मारा ना सिर्फ मुझे गैंग रेप किया बल्कि मेरे सामने मेरे बेटे पर केरोसीन छड़क कर उसको आग लगा दी गई और आज भारत की बात करते हैं कहते हैं कि कश्मीर से कन्या कुमारी तक 130 दिन चल रहे थे मैं जोडों के दड़ पर भाशन नहीं दूंगे अध्यक्ष मौदे लेकिन इतना जरूर कहूंगे कि जिन वादियों को हिंदूस्तान ने खुन से सना देखा है जिन वादियों में गोलियों की आवाजे हर दिन सुनाई देती थी जब ये उन वादियों में गए तो जैसे कश्मीरी कहते हैं शीन जंग कर रहे थे बरफ के गोलों के साथ अपने के किजी परिजन के साथ खेल रहे थे अध्यक्ष महोदें ये तब संभा हुआ जब रधान मंत्री मोदी ने धारा 370 हटाई आज इस सदन में उलेक हुआ है कि ये गए है I've been too many poor you might have not been आज इस सदन में उलेक हुआ है कि ये यात्रा में गए और यात्रा में क्या आश्वासन दिया कि अगर इनका बस चले तो धारा 370 ये पुना स्थापित कर दे धारा 370 की वजह से कश्मीर की बेटियों को दहेज के लिए अगर प्रताडित किया जाता था तो वहां की बेटियों के पास कानून का सहरा नहीं था क्यूंकि इन्हों ने धारा 370 लगाई कश्मीर में अगर बेटियां प्रदेश के बाहर ब्याही जाती थी तो उनके पैट्रिक संपत्ती पर उनका अधिकार समाप्थ हो जाता था क्यूंकि इन्हों ने धारा 370 लगाई कश्मीर में अगर 14 साल से कम उम्र की बच्ची का 18 साल से कम उम्र की बच्ची का ब्यार अचा दिया जाता था तो उसे कानून का संरक्षन नहीं मिलता था क्यूंकि इन्हों ने धारा 370 लगाई आज जो भगगए हैं सदन से उनसे कहना चाहती हूँ कि इस देश में ना धारा 370 लोटेगी इस देश में कभी भी पंडितों को रलिव सलिव गलिव का हम की कोई देने वाले बचेगा नहीं आज कई यहाँ पर बहने उपस्थित है जो वहाँ से अपनी आक्रोश को और राहुल जी के प्रती समर्थन को व्यक्त कर रही है 84 के दंगों का विवरंड सुनकर गिरिजा टिक्पू का विवरंड सुनकर और मैंने स्वयम ध्यक्ष जी मनिपुर के मुख्यमंत्री से बात कर त्वरित रूप से वहाँ पर लोग पकड़े जाएं ना सिर्फ इसका वहाँ पर निवेदन किया बलकि वो लोग पकड़े गए सीबी आई की इंक्वाईरी जारी है लेकिन जो आज यहां बैठे हैं मैंने उनसे पूछना चाहती हूं जो चले गए उन्होंने कहा वो राजिस्थान गए है और राजिस्थान में क्या हुआ महदे है गिरिजा टिक्कू को तो नब्बे के दशक में आरी से काठ दिया गया था भीलवाडा में 14 साल की लड़की के साथ सामोहित बलातकार होता है इस सदन से दो महिला एंपी उस परिवार से मिलती है बच्ची जब जिन्दा थी गैंग रेप के बाद महदे उसे काटा जाता है फिर उसे भट्टी में डाल दिया जाता है ये इन महिला सांसदों का वक्तव्य है कि जिस बच्ची को 14 साल की उमर में जब जीवित थी गैंग रेप के बाद भीलवाड़ा राजिस्थान में काटा गया जलाने के लिए फैका गया उसका मात्रेक हाथ बट्टी के बाहर छूट गया था मैं आज पूछना चाहती हूँ अध्यक्ष महदे ये आज जो जो जोर जोर से चिला रहे है न्याई की गुहार इन्होंने तब नहीं लगाई जब साट साल की एक महिला का पश्चिम बंगाल में उसकी नाती के सामने गैंग रेप हुए कोट में केस लंबित है इनका दिल नहीं दहला और पूछ रहे थो कि मनिपूर के बारे में आप नौर्थीज के बारे में नहीं जानते जिन्होंने प्रस्तावना की उनसे कहती हूँ नल्ली का मैसिकर हुआ पाँच मिनिट के लिए कॉंग्रेस के एक मेत्री गई लेकिन इनका क्या रुख था तब 2012 में तरुन बुगोई जी ने स्वैम वक्तव्य दिया है कि दंगे हो रहे हैं लेकिन कॉंग्रेस की केंडर की सरकार ना ट्रूप्स दे रही है ना इंटेलिजन्स दे रही है कोक्रा जार की बात करते हैं कि मेरा वक्तव्य नहीं है तबके कॉंग्रेस के मुख्यमंत्री तरुन वोई का वक्तव्य है कोक्रा जार में इंसा होती है धुबड़ी में तीन-तीन महीने कर्फ्यू रहता आज महद है जो लोगदंत्र की दुहाई दे चुके हैं हम बार बार इस सदन में इस सदन में बार बार एमेरजेंसी की गाथा को याद करते हैं इस सदन में हम लोग बार बार उन नेताओं को उन सामाजिक संस्थाओं को उन मीडिया के बंधों को उनकी प्रिंटिंग प्रेस कैसे जबरन बंद कए गई उसको इस पर विस्त्रिक चर्चा होती है लेकिन इमरजेंसी के काल खंड में साधारण महिला का इन्हों ने कांग्रेस पार्टी ने क्या हश्र किया सेल अता रेड़ी की आज बात करना जरूरी है बैंगलूरू की जेल में बंद किया गया और इसलिए बंद किया गया क्यूंकि वो सोशलिस्ट थी भाजपाई नहीं थी सोशलिस्ट थी और जब बंद किया दो माई उन्नीस सो शिहत्तर को तब उन्होंने अपनी प्रिजनर्स डाइरी में लिखा और मैं कोट कर रही हूं जो पब्लिक ली अवैलेबल है अपनी अचीवरेश प्रेट के जाल में लिखे अपनी अचीवरेश नेखाई लेशाने अचीवरेश नहीं आएरी के शब्द है जो नहीं हमार्जंसी के कालखंड में जेल में लिखे अपनी achievements को बताते हुए जून 6, 1974 में स्निहलाता रेड़ी लिखती है that at least I have achieved something here I have stopped the horrible beatings the women prisoners used to get यह Congress का इतिहास है और यह भारत की बात करते है आस्तमा की patient थी यह महिला JPG को तो dialysis ना करने दिया एस्तमा की इस patient को दवा नहीं लेने दी वो दो बार asthmatic coma में गई और asthmatic coma में जाते जाते जब उनकी हालत बिगड़ी तो पेरोल पर उनको 15 January 77 में छोड़ा चार्ट शीट में इस औरत का नाम नहीं था और पांच दिन बाद उनका देहान थो गया इनका इतिहास खून से सना है और जिनकी हत्या हुई आज वो इनको कटगरे में नहीं ला सकते इसलिए आज इस सदन में मैं उनका नाम ले रही हूँ उनके बारे में बोल रही हूँ चाहते हैं कि मनिपूर पे चर्चा हूँ महिलों मनिपूर पे चर्चा करने के लिए बार बार पारलमेंट्री अफेर्ज मंत्री ने गुहार लगाई बार बार देश के ग्रह मंत्री ने कहा हमारे शद्दे राजनार जी ने भी कहा कि आप मनिपूर पे सदन पर चर्चा कीजिए हम चर्चा के लिए तयार हैं भागे ये हमने भागे ये और हमने और भागने के पीछे कारण क्या क्योंकि ग्रह मंत्री जब बोलने लगेंगे पड़ते जब खुलने लगेंगी तब ये मौन साध लेंगे मौन मुद्रा का उल्लेक हुआ था मौन थे ये लोग कई चीजों पर और आज भी हैं अध्यक्स मौदे मेरे हाथ में के पीएमजी की एक रिपोर्ट है जो इनके कारेकाल से संबंदित है जो कहता है कि करप्शन की वज़े से यूपिय की कारेकाल में हमारे देश की जीडिपी की घ्रोथ को 9% का नेगटिव इंपैक्ट होगा यह अंतरराष्ट्री एजेंसी बोल रही थी लेकिन यह चुप थे आज भी चुप हैं जो लोग जीरो लॉस थियरी सिखाते थे आज उसी कांग्रेस के एक नेता को कोईला घोटाले के लिए सजा हुई है और वो चुप है लेकिन चुप और बहुत सारी चीजों में रहे मौद है दो हजार पाक छे में यूपिय की सरकार को यह ग्यात हो गया था के कुले में शौच करने की वजह से महिलाओं का बलातकार हो रहा है दो हजार पांट छे में इनको पता था यह सरकारी सर्वे में ग्यात हुआ है लेकिन यह चुप थे 2010 में वाइड बैंक की रिपोर्ट ने कहा इनकी तब सरकार थी कि स्वच्छता ना होने की वजह से देश की GDP पर 6.4 का नेगिटिव इंपाक्ट है यह चुप रहे महिला का बलातकार को पांच में हो रहा था इनको पता था यह चुप रहे 2014 तक देश में केवल 39 परसेंट आबादी को इन्होंने टॉयलेट की व्यवस्था सुनिश्चित करके दी 2019 तक 100 परसेंट कवरेज हुआ 110 मिलियन टॉयलेट यह हस्ते इस पर अधर जी शायद इनको पता नहीं है कि एक महिला के लिए दिन की शुरुवात में शौच के लिए बाहर जाना या सूर्यास्त का इंतजार करना शौच के लिए बाहर जाना और वहां उसका सारीरिक शोशन होना बलातकार होना ये कितनी बड़ी सामाजिक और क्रिमिनल चुनोती है इस बात से इनको कोई सरोकार नहीं इसलिए उपहास का विशे बनाते हैं आज मुझे ये कहते हुए शंडर्मिंदगी है कि मैं यहाँ पर कह रही हूँ कि खुले में शोच करने वक्त औरत का बलातकार होता है ये उपहास उड़ा रहे है और महिला उपहास उड़ा रहे है शायद यही लक्षन है कॉंग्रेस नित अलाइंस के कि औरत का बलातकार हो तो यह से भारत मा की हत्या की बात हो तो ये यहाँ पर तालियां पीटे ये कॉंग्रेस का लक्षन है इनकी प्रस्तावना के वक्त ये कहा गया कि हम बात करेंगे मात्र एक व्यक्ति से हम किसी मंत्री से बात नहीं करेंगे क्योंकि मंत्रियों की कार्य शैली पर इनको चर्चा नहीं करने और शायद सच भी है इनका अपना अनुभव है कि इनके यहाँ पावर का केंद्र बिंदू एक था यहाँ पर फर्क ये है कि हम सब कलेक्टिव रिस्पॉंसिबिलिटी के भागीदार है इसलिए आज जब गजेंद्र शेखावजी के मंत्राले की ओर से तॉयलेट की विवस्था होती है तो मैं एक महीला सांसद और नागरिक के नाते इनका भी उतना ही अभिनंदन करती हूं जितना की प्रधान मंत्री जी का जल जीवन मिशन महदे हमारे देश में जब इनकी सरकार थी तो मात्र तीन करोड परिवारों तक नलके से पानी पहुचता था अब दोहजार उन्नीस का आकड़ा कहता है कि आपने तब तक साड़े नौ करोड तक पानी पहुचाया और अब लगभग उन्नीस करोड चालीस लाग तक आपका पानी नलके से पहुच चुका है लेकिन इनको इससे भी सरोकार नहीं कि अगर टॉयलेट बना महिलाओं का सोशन कम हुआ देश की साधारन महिला का सम्मान बढ़ा तो इनसे इनका कोई सरोकार नहीं स्पष्ट है गरीब के घर में नल से जल पहुचा तो कॉंग्रेस का उसका कोई सरोकार नहीं यह स्पष्ट है और सही है हमारा सरोकार है देश हमारा है सेवा हमारी है आज यह उत्तेजित हैं कि मैं इस सदन में मंत्री मंडल के अपने कई सहयोगी साथियों का वर्णन करती हूँ एक ऐसी महिला मंत्री का वर्णन कर रही हूँ जो वर्तमान में नहीं है जन्धन के माध्यम से 23 करोड महिलाओं का बैंक का खाता खुला ये इनके लिए कोई मान्यता नहीं रखता ये मुझे स्विकार है ये हमारे लिए एहम है मुद्रा के माध्यम से 40 करोड लोगों को जो जीवन में कभी व्यवसाय नहीं कर पाते थे जिनके पास कॉंग्रेस की परसनल डायलिंग मशीन नहीं थी उनको मुद्रा का लोन मिला 27 करोड लोन महिलाओं को दिये गए महिलाओं को अपना व्यवसाय शुरू करने के लिए 23 लाख करोड रुपया सैंक्शन किया गया मुद्रा के माध्यम से इनका उससे कोई सरोकार नहीं आठ करोड नौजवान हमारे राश्र के इतिहास में फर्स काइम अंटरप्रणास बने इनका उससे कोई सरोकार नहीं एक लाख अस्ती हजार अकाउंट्स में स्टैंड अप इंडिया का चालीस हजार करोड का पैसा दिया गया 80% महिलाएं ठ्क अपनी बात करिया तत्यूं के अधार पर के रिये आप कुत कर्णन करना है या गलाघ भाट यह है नौ नौ गलत मानिमंती जी मानिमंती जी अब की मन अनुमती से सर में पुना बोलू जैसे कि मैंने कहा महिला का अगर आर्थिक सामाजी कुछ थान होता है तो इससे इनको कोई सरोकार नहीं सेल्फेल्प ग्रूप की बात करते हैं जब इनकी सरकार थी तब मात्र 19 लग सेल्फेल्प ग्रूप को इन्होंने 80,000 करोड का लोन दिया हमने 9 करोड महिलाओं को 5 लाग करोड की आर्थिक विवस्ता करके दी देश के सेल्फेल्प ग्रूप में यह हमारा अभिमान है जो आज महिला के बारे में चर्चा कर रहे हैं जब इन्होंने महिला संबंदित बजेट की व्यवस्था की तब इनके कारेकाल से 130 प्रतिशत जादा बजेट हमारे प्रधान मंत्री जी ने देश की महिलाओं को समर्पित किया ये हमारा अभिमान है आयूश्मान भारत के अंतरगत 10 करोर परिवारों में महिलाओं को आयूश्मान भारत का कार्ड मिला आज तक 2 करोड़ 60 लाग महिलाओं ने अब हॉस्पिटल वेलनेस सेंटर में सुविधायली ब्रेस कैंसर में 12 करोड़ सौविकल कैंसर में 8 करोड महिलाओं ने स्क्रीनिंग कराई इनका उससे कोई सरोकार नहीं बलकि इनका उनसे सरोकार है दिल्ली में जिनोंने आयूश्मान भारत योजना दिल्ली में लागू ह कोई नहीं की इनका उनसे सरोकार है देश में मोधी सरकार में 3 करोड 84 लाग घर बनें जिन में से 2 करोड 86 लाग महिलाओं को मिले इनका उनसे कोई सरोकार नहीं क्योंकि गरीब महिला लगपती दीदी बन गई वो हमारा अभिमान है इनका नहीं हमारे देश में आठ करोड़ पचास लाख बेटियों ने समग्र सिक्षा के माध्यम से स्कूल में सेवाली मुफ्त टेक्सबुक की सेवाली बेटियां का ये उपलब्धी हमारा अभिमान है इनका नहीं पांच लाग से जादा बेटियों के लिए स्कूलों में अलग से टॉइलेट की विवस्ता हुई, यह इनका अभिमान नहीं, हमारा अभिमान है, हमें अपनी बेटियों पे गर्व है, पांच लाग दिव्यांग बेटियों को मंतली स्टाइपन्ड मिलता है, यह सेवा हम देश का मौका परिवारों ने हम को दिया दो लाग से जादा बेटियों को सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग दी जा रही है आज एलिमेंटरी एजुकेशन में बेटियों की एन्रोल्मेंट शक्त प्रतिशत है इस देश में यह हमारे देश के लिए गौरफ की बात है आज पहली बार पहली बार फीमेल एंरोल्मेंट उच्छ सिक्षा में महोदे दो करोड से जादा हुआ है महिलाओं का यह देश के लिए गौरफ की बात है आज दलित बेटियों का एंरोल्मेंट बड़ा है 38% दलित बेटियों का उले करती हूँ यह चिलाते हैं इनको दलित बेटियों से सरोकार नहीं हमको है यह हमारे लिए गर्व की बात है आदिवासी बच्चे लड़किया 63% उनका इंरोल्मेंट बड़ा महोद है आदिवासी बच्चे के साथ इनका कोई सरोकार नहीं आदिवासी बेटियों ने हमारे प्रधान मंत्री को सेवा का मौका दिया यह हमारे लिए प्रभू की असीम कृपा है नौर्थीज की बात करते है तो महिला ने नौर्थीज में 34% की इंक्रीज हुई है इन्रोल्मेंट में नौर्थीज के मेरे सभी साथियों को चाहे वो सदन में कहीं भी बैटे हूँ महिलाओं की दृष्टी से मैं अभी नंदन देती हूँ आज हमारे देश में महिला जो पीएजडी करती है 99.2 प्रचित्रत की वृद्धी हुई है इंरोल्मेंट में पीएजडी करने वाली महिलाओं में ये हमारे लिए हिंदुस्तानी होने के नाते गौरव की बात है आज जो महिला सेक्षिक संस्थानों में सेवा दे रही उनिवर्सिटीज में इंस्टिउशन में कॉलेजिज में 66 परसेंट 66 परसेंट उनकी वृद्धी हुई है आप हो हो करते जाए हम तो उनके लिए बल्ले बल्ले ही करेंगे आज मुझे कहते हुए खुशी है कि हमारे लेबर मिनिस्ट्री ने कहा है कि एपिएफ में 28,70,000 महिलाओं ने अब अपने आपको सब्सक्राइबर बनाया है आज 2017 से लेकर 22 तक लगभग 1400 महिला साइंटिस्ट को भारत सरकार की विविद स्कीम्स के अंतरगत सहयोग मिला है आज महिलाओं को मटर्निटी लीव में 26 हफते की पेड मटर्निटी लीव मोधी सरकार ने सुनिश्चित की है आज महिलाओं ने तीन करोड बेटियों ने महिलाओं ने प्रधान मंत्री मात्रवंदना योजना के अंतरगत 13,700 करोड रुपया अकने बैंक के खाते में पाया है इस सेवा के लिए प्रधान मंत्री जी को आभार और बेटियों का अभिनंदन आज हमारे देश की बेटियां सैनिक स्कूल में पढ़ सकती है इस एतिहासिक निर्णे के लिए रक्षा मंत्री जी प्रधान मंत्री जी को आभार आज हमारी देश की बेटियां आम्ड फोसे में पॉमिनेंट कमिशन पा चुकी है हमारे देश का गौरब बढ़ाने के लिए ऐसी बेटियों का आभार आज जो महिला और महिला हक के लिए यहां बोल रहें कि आप आप विशे पर बोल रही है और आविशास पस्ताओं पर सब विशे पर बोल सकते हैं यह तरीका अच्छा है क्या बोलिए मानी अधे वो भी शायद मजबूर है उनको भी रिमोट से डाइरिक्शन आया है इतना ही कहना चाहती हूँ कि आज एक तरफ हमारी बेटियों ने सैनिक स्कूल में आम्ड फोस्स में अपने प्रतिभा के अधार पर देश का गौरब बढ़ाया है दूसरी ओर बिना किसी पुरुष सहयोगी के हिंदुस्तान के इतिहास में पहली बार 4,313 मुस्लिम बहने अकेली हज के लिए गई और सुरक्षित हिंदुस्तान लोटी जो महिला हक की बात करते हैं महदे उनसे कहना चाहती हूँ महिला हक को संरक्षित करने के लिए जब हमारी सरकार क्रिपल तलाग के कलंक को मिटाना चाहती थी तब महिला के हक में नहीं बलकि वोट बैंक के लालज में इन्होंने सदन की कारवाई को त्याग दिया थी आज जब ये महिला सुरक्षा की बात करते हैं महदे तो ये कहना उचित होगा कि एक तरफ निर्भया फंड की रचना की घोशना करते हैं तेरा में एक काम निर्भया फंड में नहीं करते लेकिन जो निर्भया के बलातकारी हैं उनको कंग्रेस नित अलायंस के लोग बलातकारी के हाथ में दसजार रुपे और एक सिलाई की मशीन देते हैं आज हमें इस बात का गौरव है कि देश में 42 प्रोजेक्ट पांच हजार करोड की लगभग लागत से भारत सरकार के सौजन्य से बन रहे हैं जो महिला सुरक्षा के लिए ये ना कर पाए वो आज प्रधान मंत्री मोधी कर रहे हैं आज Integrated Emergency Response Management System के अंतरगत देश के 983 रेलवे स्टेशन्स पर महिला पैसेंजर्स के लिए 2400 घंटे सुरक्षा का प्रावधान किया गया आज कौनकन में Video Surveillance System की विशेश व्यवस्ता महिला संरक्षन और महिला सुरक्षा के लिए की गई आज चुकि रेल मंत्री बैठे हैं Artificial Intelligence के आधार पर Facial Recognition System, Integrated Surveillance System ये सब भारत सरकार के सौजन्य से महिला सुरक्षा के लिए प्रधान मंत्री मोधी ने सुनिश्चित की एक बात पर मैं आपत्ति अभी दर्ज करती हूँ धक्षे कि जिनको आज मुझसे पहले वक्तव्य देने का अधिकार दिया गया उन्होंने जाते जाते एक अभद्र यहाँ पर लक्षन के दर्षन दिये जाते जाते हैं जाते हैं करते हैं जाते हैं। उस खांदान के लक्षण है याज सदन में देश को पता चले लेकिन कहा गए है वहाँ पर क्या हालात है अध्यक्ष महदे गोध भराई के नाम पर राजिस्थान में भासकर ने लिखा है कि राजिस्थान की कॉंग्रेस की सरकार जेब भराई कर रही है 13 से 20 महीले का घरबाशे दिखाये जा रहा है राजिस्थान में और भारत की तिजोरी से पैसा लूटा जा रहा है इनका सरकार महिला उत्थान से नहीं ये महिला के बारे में क्या सोचते हैं इनकी क्या हरकते हैं इनके नेता ने जाते जाते हैं यहां पर उसको प्रसारित कर दिया है लेकिन इने सरकार इनके नेता को किस से है चीन से है तो चूंकि सब चीन में इतनी रुची लेते हैं कॉंग्रेस पार्टी के नेता इसलिए आज एक सुख़त समचार भी सुनाती हूँ चीन में 31st University Games हुआ 1959 से लेकर आज तक भारत को मात्र 18 पदक मिले इस बार 26 मेडल का रिकॉर्ड हिंदुस्तान के बच्चों ने स्थापित किया भारत मा के टुकडे के लिए तालिया बजाते थे भारत मा के बच्चों के लिए तो बजा दो 11 गोल्ड, 5 सिल्वर, 10 ब्रॉंज आज देश के युनिवरसिटी के चात्र देखे कि 31st University Game में भारत का नाम रोशन करने वाले चात्रों के लिए मैं गुहार लगा रहे हूं कि कॉंग्रेस पार्टी यहां अभिनंदन कर दे लेकिन वो अभिनंदन से भारत के बच्चों को वंचित रखते हैं अभिनंदन की निकली तो एक वो भी थे जिन्होंने आस्मान चीरा और दुश्मन को मूतोड जवाब दिया आज जो यक्ति यहां पर भारत की आवास का उलेक कर रहे थे उन्होंने भारत की आवास में आवास मिला कर तब नहीं बोला जब आतंकी हमला करते हैं उन्होंने भारत के आवाज से अपनी आवाज को भिन करते हुए इस सदन में भारत के रक्षा बलों से प्रमान मांगा इस सदन में लेकिन प्रमान क्यों मांगा क्योंकि कुछ लोगों ने कहा हुगा और प्रमान मांगने का क्या सलीका है यह मीडिया के मित्रों के माध्यम से आया है ध्यान में देश के नूज क्लिक की आज बात करना थोड़ा मैं जरूरी समझती हूँ कि किस प्रकारों को हिंदुस्तान में लिखते है कि किस प्रकार से हिंदुस्तान के खिलाफ न्यू सर्कुलेट होनी चाहिए कैसे चाइना के समर्थन में अलग-अलग आर्टिकल लिखने चाहिए और इसे एक बार छपवा दो तो ट्राइ कॉंटिनेंटल पॉब्लिकेशन इसको इकठा करके फिर काम आगे बढ़ाएगा मेरे एक पारलमेंटरी स्रैयोगी निशिकान जी ने इस पर जब विशे उठाया तो मैं सब्दु हूँ कि कॉंग्रेस पार्टी ने डिमांड नहीं की कि अगर कोई बाहरी ताकत का पैसा लेकर हिंदुस्तान में व्यवस्थाओं को भंग करना चाहता है हिंदुस्तान को कलंकित करना चाहता है तो उस पर करवाई करो ऐसा कॉंग्रेस का पक्ष नहीं था कॉंग्रेस ने पक्ष ये लिया कि जो निशिकान दुबे के मुझ से शब्द निकले हैं उनको एक्सपंज कर दीजे लेकिन ये जो ट्राइ कॉंटिनेंटल पब्लिकेशन है महते जिसके बारे में नाब इडी को मने New York Times को मने वो ट्राइ कॉंटिनेंटल पब्लिकेशन के जो मुख्य रिसेर्चर है उनके वक्तव्य को कॉंग्रेस पार्टी अपने अफिशल फेसबुक पर क्यूं डालती है यह मैं पूछना चाहती हूँ जो जान बूचकर भारत के किसानों के हितों के खिलाफ बोलते हैं उनका वक्तव्य प्राई कॉंटिनेंटल पब्लिकेशन वालों का जो सीनियर फैलो ये रिसरचर है उसका वक्तव्य कॉंग्रेस नैशनल कॉंग्रेस की फेस्बुक प होता है ये थोड़ा बहुत शोद का विशेह है ये थोड़ा बहुत चर्चा का विशेह है आज मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब प्रस्तावना हुई मैं तो प्रस्तावना के विरुद्ध खड़ी हूँ मैं नरेंद्र मोदी जी के नित्रित्व पर राष्टर के सभी नागरिकों के साथ पुना विश्वास दर्शाते हुए अपना वक्त अव्य देती हूँ लेकिन राहूल जी ने किस पर विश्वास जताया राहूल जी ने विश्वास जताया मुस्लिम लीग पर कहा सेकूलर पाटी है शायद राहूल जी ने ना पड़ा हो कि 80 के दशक में मुरादाबाद में 83 लोगों को मारने वाली मुस्लिम लीग राहूल जी को बताना पड़ेगा सेकूलर कैसे हुई राहुल जी को आज जवाब देना होगा कि वो राश्ट भक्ती की बात करते हैं तो क्या JNU में जाकर जब भारत तेरे टुकडे होंगे का नारा दे रहे थे वो राहुल गांदी की देश भक्ती थी राहुल गांदी को आज जवाब देना होगा है तो नहीं उनको आज जवाब देना होगा जिस अफजल गुरू ने इस संसद पर हमला किया उस अफजल गुरू के संरक्षक समर्थक को कॉंग्रेस पार्टी ने अपने पार्टी का नेता बना दिया जिसने कहा यह राहूल गांदी की देश भक्ती है राहूल गांदी की देश भक्ती आज बताती हूँ इन्होंने घबराईये मत आपी की निता बोलकर गए है घबरा क्यों नहीं है बैठिया और आम से बोल रहे हूँ मैं तुना बोलना चाहती हूँ अध्यक्ष मौदे बहुत सारी व्यवधान आए अब राहूल जी की बात चलिए तो कृपा थोड़ी से बढ़ दीजिए दुबारा कहती हूँ क्या बोले हैं और क्या बाहर बोले हैं देश के बाहर गए तो कहा idea of India conclave में that there is going to be a Mars absurd India has massive amount of polarization ये राहूल गांदी के शब्द है इसका मतलब राहूल गांदी ने विदेश में जाकर कहा हिंदुस्तानी सोहार्द की धूमिका में नहीं रहते राहूल गांदी ने कहा कि हिंदुस्तानी भायचारे में इतना विश्वास नहीं करते because there is a massive amount of polarization और राहुल गांदी ने कहा there is going to be a mass upsurge now the question is how can the opposition effectively use the upsurge to change politics मतलग नोन ने कहा कि देश में उथल पुथल होगी मैं पश्ट करना चाहता हूँ विपक्ष इस उथल पुथल को कैसे इस्तमाल कर सकता है ये मैं सोच रहा हूँ फिर उनका शब्द है देश में केरोसीन फेला है हमें एक चिंगारी की जरूरत है आज पूछना चाहती हूँ माचिस धूनते धूनते रहा हूँ गांदी कहा का गए अमरीका गए तंजीम अंसारी के साथ जो पाकिस्तानी इमाम जावद अहमद के साथ तालुक रखते हैं अमरीका में अपने कारिक्रमों को उनके साथ करवाया राहूल गांदी मिनाज खान जो हिंदुस्तान के खिलाफ आवाज बुलंद करते हैं उनके साथ उन्होंने मीटिंग की आज जो लोग इस देश में एस्पियोनाज के लिए पकड़े जाते हैं उनका राहूल गांदी ने जाकर विदेश में समर्थन किया यह तब से अडानी अडानी कर रहे हैं तो अब थोड़ा मैं भी बोल दूँ खोटो मेरे पास भी है इतना ही खराब है तो जीजा जी उसके साथ क्या कर रहे हैं तो निशिकान जी सही कहा किसी को सेट करो किसी को भेट करो पूछना चाहती हूँ 1993 में मुंद्रा पोर्ट में कॉंग्रेस की सरकार ने अडानी को जगा दी तब प्रधान मंत्री कौन थे कॉंग्रेस के थे वित्त मंत्री कौन थे मनमोहन सिंग थे अडानी बोल रहे हूँ यूपिय के कारिकाल में अडानी को इन्होंने 72 हजार करोड का लोन दे दिया क्यूं दिया राजिस्थान में साथ हजार करोड से जादा का समझोता कर लिया गैलोज जी के साथ 20 हजार एकड जमीन ले ली क्यूं किया केरल में कॉंग्रेस की कॉंग्रेस की UDF सरकार के साथ पोर्ट का काम क्यों दिया महराष्ट में जब कॉंग्रेस के पास सत्ता थी तो फिर कॉंग्रेस ने अडानी को पोर्ट का काम क्यों दिया बंगाल में हल दिया पोर्ट का काम अडानी को क्यों दिया 36 गड़ में कांग्रेस पार्टी ने अदानी को काम आदिवासियों ने मना किया फिर भी जूदिया अब इसमें बेटा कितना सेट होगा दमाद को कितना भेट होगा हम क्या जाने लेकिन आज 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 अरे दमाद का मामला है बैट जाए बैट जाए बैट जाए बैट जाए तूजी में भी पकड़े जाएंगे बैट जाएए अब बताईए इस पूरी बला की जड़ मौद है पूरी बला की जड़ परिवारवाद में है और परिवारवाद की राजमीदी की जड़ कॉंग्रेस पार्टी में है इनके अलाइंस के लोग चारा खाते हैं ये उनके घर मटन खाने चले जाते हैं इनके अलाइंस के लोग रेल के लिए गरीब की जमीन खाते हैं जाके वो उन्हीं लोगों को गले लगाते हैं और इनके साब के पीछे एक ही मजबूरी है जो बड़ी विनम्रता से अध्मी टारेवी त्रीकारी की मजबूरी हमारी की तीसरी बार जनता कह रही है फिर एक बार प्लीज कर रहे थे किसान की तो किसान का क्या हश्र करते हैं वो मैं बत्राइना चाहती हूँ अध्यक थोड़ी सी मुझे मुझे मुहलत दे दे यह मैं कहना चाहती हूँ छेत्री की बात जिसकी मैं प्रतिनी धी हूँ जहां पर बैठिये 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 प्लीज के लिए दी और अमेठी में भोके से किसानों की ये जमीन हड़पने वाले फाउंडेशन का नाम गांधी खांदान है 2019 में 2016 में राहुल जी दोरे में गए तिलोई वहां पर लोगों ने कहा 200 चात्रों को जेल भगा दिया सत्रा में जेल भगाया सेठा गौरी गंज में रवान है आजाओ गौरी गंज दूद का दूद पानी का पानी यही कर दूँगी गौरी गंज सेठा रोड़ पर जमीन हप जाली बुसियावा मार पर नासिंग भानपूर पर हुनशी गंज में जमीन हत्याली यह उनका संस्कार है जमीन कौन-कौन हडपता है यह कौंग्रेस की गाथा फ़र्ष्ट है जहां यह है वहां पर आज मैं अभिनंदन देती हूं रेल मंत्री का कि रेल कोच शाक्री राइबरेल में भी दस हजार कोचिस तब बनी जब नरेंद्र मोदी देश के प्रधान मंत्री बने पीड़ा हो रही है मैं बस इतना बताना चाहती हूं कि आज जो किसानों का दम भरते हैं बालियान साब शायद या नहीं है मैं अमेठी के किसानों की ओर से विशेश बालियान साब आपको नत्मस्तक होकर आभार वर्ट करती हूं राष्ट के इतिहास में पहली बार अमेठी में खाद की रहा कुत्री जब मोदी आए इन्होंने न खाद दी गौरी गंज में किसानों पर लाधी चाज करते थे राधनाची इसके साक्षिये इन्होंने 80% लोगों के पास अमेठी में जहां 5 कशक इन्होंने राज किया 80% लोगों को शौचाले नहीं दिया, 60% लोगों के घर में बिजली नहीं दी और ये आज लोगतंत्र की बात करते हैं, अपनी प्रतिभा की बात करते हैं आज मैं आभार बेक्त करती हूँ, अमेठी का पहला सैनिक स्कूल मोदी जी ने दिया, साड़े साथ लाख लोगों को मुफ्त अनाज मोदी जी दे रहे हैं, अमेठी का आज पहला मेडिकल कॉलेज जिसके नाम से इस खानामने दरमीन हडप ली थी, वो नरेंद्र मोदी ने पहला में नहीं जानती, लेकिन इतना जुदू का पहला है, और रोम के एक फिलोसफर का ये पतर भी, अमेठी मंदल में अभिश्वास प्रसाव लाए है, तो मंत्री मंदल में बोलेगा, उनको बोलने का अजिकार है, प्लीज आपेट गेगे, नो, मनीपुर पर चर्चा आ लिए पुलता अप्तर भी आएगा, पृंतु नो, मनीपुर खेट टाउड़ी, अजिन के पास नयती थी, ना देश के प्रती निष्था थी, आज नजो कभी हंदू के हुए, जिनो ने राम के अस्तित्त्व का नकार दिया, ना सिखों के साथ जिन्हों ने इंसाफ किया जो ना कभी महिलाओं के उत्थान के लिए समर्पित थे ना नौजवान के सशक्तिकरण के लिए समर्पित थे ना किसान के बलिदान को स्वीकार कर किसान की समर्धी के लिए समर्पित थे आज उनसे कहना चाहती हूँ, कि जो समर्पित है, जो सब के विश्वास के साथ सब का विकास कर रहा है, उस पर देश को पुना विश्वास दिखाएंगे, 24 में पुना मोदी सरकार बनाएंगे, इस अविश्वास प्रस्ताव का मैं निशेड करती हूँ, और भारत मा का जैकारा लगाते हुए, जो भारत मा की हत्या की बात कर रहे थे मोदे, उनसे कहना चाहती हूँ, अंग्रेज आए, चले गए, मुगलिया सल्तन रताई, खतम हो गई, हिंडुस्तान आज भी है, और अंग्रेश की तिजोरी की चाबी, वापिस उनकी माता जी के हाथ में नहीं देगा, श्री मिदून डेटी जी, सर, प्लीज नाव सिट आप,